असलाम वालेकुम इस्टानर 11 सब्जेक्ट इकोनोमिक्स चैप्टर नमबर 7 तो आज हम किताब का सबक नमबर 4 यह चैप्टर 7 पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है भारतिय मास्यात जिसको गुजराती में हम कहेंगे भारतिय अर्थ तंत्र इस सबक में हम क्या पढ़ने वाले हैं कि भारत आजादी से पहले और आजादी के बाद भारत का जो मासी निजाम है वो कैसा था इसके इलावा भारत के अंदर माजी में इसके मासियात में क्या तबदिली पेश आई और आजादी के बाद मासियाती निजाम में कौन-कौन सी तब्दिलियां पेश आई इसके बारे में आज हम यहाँ पर जानकारी हासिल करेंगे इसके इलावा भारती मासियात के अंदर यानि के भारती निजाम के अंदर सबसे पहले है तो कदीम जमाने में भारत के अंदर पुई ठेप के रोजगारी खेती पी सनर्ट और खिदमात के सोवे के अंदर माजी में यानि के आजादी से पहले मासियात के निजाम में इन तमाम के अंदर तब्दिली आई और जमाने हाल के अंदर भी इसमें क्या तब्दिली पेशाई और हमारा भारत किस वज़ा से पूरे देश में पूरे दुनिया के अंदर आयने के भारती मासियत के निजाम से पूरा भारत जो हमारा है वो पूरी दुनिया की अंदर किस तरह से आगे आया तरक्की आफ़ता द आना पड़ेगा काई यह हम देखेंगे के भारते मास्यात याने के भारते अर्तर तंदर के अंदर तो भारत जो दुनिया में हैं भारत दुनिया में तेजीब के नजरिये से सबसे आगे हैं तेजीब वाला मुलक है और इसकी खासियत है कि हमारे यहां पर बड़ी बड़ी त जैसा के सिन्ध तहजीब इसके इलावा हडपा मोहंजोड़ों ये तमाम के तमाम हमारे पास जो है खदीम जमाने की तहजीबे वाला मुलक है इसके इलावा भारत जो में हमारा है तो लोकशाही ये जमूरियत वाली हुकूमत है मुक्तलिफ लोग नहां पर रहते हैं एक भार जिसaka asking to घुजराथ के उनदर इंदर डि इयास्ते कि जो है वह लग अलग कि समके उनकी जबाने जबूंए उलग तक कि उनकी उराग अलगे फिर भी हमारा देश जैने कि हमारा मुल्क एक्ता ऐप connections के लिता ही तो सबसे पहरे हम देखेंगे के भारत थे तो भारत का नाम किस तरह भारत पढ़ा तो जो भारत का नाम है तो जो खदीम जमाने की किताब है महा भारत और रामायन हम जानते हैं गरंद हम दसी में भी पढ़ चुके है के महा भारत और रामायन तो जो महा भारत के अंदर है उस सबसे पहला भारत के बारे में तो उसके मुताबिक है कि जो राजा दुश्यन ते राजा दुश्यन और राणी सकुन तला का जो बेटा था भरत भरत उसके नाम पर से हमारे भारत तो नाम पर से हमारे देशका नाम भारत पड़ा अब भरत का हम्भौरत का माईनी जानेंगे तो भरत का मतलब होता है के प्रकाश यहने के रोशनी और इसका मतलब होता है तर का मतलब होता है देने वाला यहने के रोशनी देने वाला तो भारत का मतलब है रोशनी देने वाला तो भाई काई की रोशनी देने वाला है तो इल्म की रोशनी देने वाला है क्योंकि खदीम जमाने से कोई भी राजा हुकुमत है हमारे वहाँ पर तालीम के अंदर उनका एक बहुत ही बड़ी एहमियत रही है और राजा ने कुछ न कुछ तालीम के बारे में किया है तो भारत का मतलब होता है कि रोशनी देने वाला और इसका नाम किस पर से पढ़ा के राजा दुशियन और रानी सकुन तला का जो बेटा था बरत के नाम पर से हमारे देश का नाम भारत पड़ा अब इसके अलावा जमाने माजी में हम देखेंगे तो जमाने माजी में जो हमारा फिलहाल अभी का जो भारा थे तो उस जमाने के अंदर हमारे भारत को सोने की चिडिया कहा जाता था सोने की चिरिया क्यूं कहा जाता था हमistes उपिले एतिहास पड़ चुके हैं हमने दसफी नौमी में पढ़ाएं यहि Wi-10 उमी सोने की चिरिया क्यूं कहला था उस वक्त हमारे देश के अंदर इसप्व जो खेती मैं हमारे देश को सोने की च्रिया की थे इसके इलावा हमारे भारत के अंदर खजिम में तक हम आ溜ी यनिके कारोबार सब बहुत है उंचा जिसके नौझे में जिसे मुमालिक थे बैनुल्लपाभामी जो मगळते वह भी इसकी खिचायों की तरफ यह आए और यहां पर आने के बाद में हमारे पास किते साल तक हमारी होटवcr डीया है लेकिन भारत की तरकीती उसकी वजह से बहुत से दोस्तों ने इसके ओपर हमले भी किये और यहां से बहुत सारा सामा यह नहीं कर दोलत हमारी लूट कर चले गए इसके राइजमपल के तोर पर जो अंग्रेज हमारे यहाँ पर कियो आये थे के तिजारत की गर्ज़ों से अए थे लेकिन दीरे दीरे उन्होंने क्या किया कि भारत के पूरा अफ्टेदार जमा लिया और यहां पर पूरे भारत को मैं किया कर लिया अपनी कबजे में कर लिया और कितने साल तक हमारे उपर हुकूमत करी है इसके इलावा हमारे ही आप जिसके नतीजे में क्या होता है कि पहले भारत सोने की चुरिया के रहाता है यहीं बात हमारे सवाल उट्टियं की उस वक्त सब गया तो किधर गया तो वज़ा यही यह उस वक्त भारत के अंदर बहुत से देश उने इसकी तरह किचाओ किया क्योंके वहारत उस स्थजा की तरफ्यार करन विधा फंद्रासद करके हमारे उपर हुकूमत भी 1526 सिलय स्वहं 1358 तक देखेंगे इनने के 16 सदी की शुरूआत के अंदर सब्सदी के अंदर जो मुगल बादशा मुगल सासन था यह के मुगल इक्तिदार था मुकम्मल तोर पर उसके ओपर भारत देश पर चल रहा था लेकिन भारत के कारोबार का यहने के माइनी है कि आने वाले हमारे यहाँ पर कौन-कौन से अक्वाम आई थी हम नौमी में आटवी में दसनी में पढ़ चुके हैं प्रांच पुर्तोगाली डर्च अंग्रेज जैसे बहुत से बेगर मुमालिक हमेरे यहाँ पर अंग्रेज 1857 से 1947 तक उन्होंने यहाँ पर अपना अक्तिदार जमाया 1757 से 1858 तक उन्होंने इश्ट इंडिया के दर्मियान क्या कि अन्होंने 1858 से 1947 तक बर्तानिया हुकूमत के दोर के अंदर नम्से जाना जाता है प्रिटिश साशन के तोर पर पहचाना जाता है इस तरह अंग्रेजों ने भारत पर 28 सदी के दर्मियान से 20 सदी के दर्मियान तक पूरे मुमालिक पर उन्होंने अपना क्या जमा लिया था एक्तिदार जमा लिया था और आखिर कर पंदर्मिय ओगस्त 1947 के रोज हमारे भारत देश को आजादी हासिर हुई यहने के यह दोर लेकिन अब हम देखेंगे के यह था भारत की पूरी इतिहास बताए हम यहने के भारत के माइनी बताए अब हम देखेंगे के ख़देव भारत प्राचीन भारत के अंदर हम देखना क्या चाहते हैं के इंडियन एकोनौमी यहने के भारती अर्थ तंत्र भारत माश्याती नियाँ को wurden देखना चाहते यह लेकिन उसको जानने के लिए उसको उसको माजी में हमको जाना पड़ेगा इसके बाद हम जमा आने माज़ी के बाद पहले में आपको समझा दिया कि भारत उस वक्त चुने की जुड़ीया क्यों एक उसका नाम के से पड़ा। लेकिन आप देखेंगे कि खदीम भारत में क्या है। तो खदीम भारत यहने के हंदोस्तान हमारा। में कौन अब वी मैंने पहले ही बता चुकी थी दो खदेम था ईकिख similarity करी दो हम नौमी स्टी है नौमी दस्टी में परचुकर दस्टी में ऊथकffen ताक्त में आपको याद हो गांव एक थी कून कुंसी सी थी खदिम थी खदीम थी इसलिए इसके इलावा हडपा मोहन जोडरो कि जो नामे इन मुकामात पर से भी हमको इस तहजीब के बहुत से आसारा सावित हुए है हम ये दस्वी पर पढ़ चुके हैं अब खदीम भारत की जो मासी तरक्की है वो दुनिया के मुलकों की आखों को चमका देने वाली थी यह करा से यह को समझो के दम्यूम्य स्वाजाए तक भारत कि जो धीम समय से यह कि खदीम वक्त से जो खेटी और उसकी खेटी खेटी के अंदर हमारा मुल्क सबसे ज्यादा एहम्यत रखता है भारत ही जे क्यों है यह पीजिए पढ़ाएं और वही आने वाला है और बहुत इस दिल्जी जनरे कि खदीम भारत में क्यों कहीं हो आगो हैं तो भारत ही की जी सा मुलकि के जहां पर तीन iuत तीन वोसम होते ही हैं सर्दी गर्मी और बारिश थीन तीन मुसम में हमारे में अलग-अलग किसमे की हम पसले लेते हैं जिसके नतीजे में जो हमारे जो खेती का शौबा है वो खदीम जमाने से ही आगे है और जिसकी वज़ा से हमारी तरक्की भी जो है तो खेती के उपर पुरा दारोमदार रखती है भारत के जो इद्दम तरक्की आफ़ता थे कदीम जमाने की बात कर रही हूं कि कदीम जमाने में जो भारत के जो किसान थे वो भी कैसे थे तरक्की आफ़ता थे जब के भारत जब तरक्की आफ़ता खेती में है तो जाहिसी बाते सनतों के अंदर भी वो आगे ही होगा उसक्त भारत के अंदर जो सनते थे, सनतों का जो डंका था, पूरी दुन्या में उसका बच्टा था क्योंके जब खेती में किसान आगे है तो जो गच्चा माल जो मिलता था, जिसके नतीजे के अंदर जो हमारा सनती जो सोबा है वो भी आगे था और जिसका जो डंका बचता था पूरी दुन्या में बचता था जिसके भारत कपड़े की सनत के अंदर पर्सन की सनत में कोल से कोईले की सनत में इसके अलावा चाह, कोफी, रबर ये तमाम अलग-अलग सेखजेने के सोबों के जानते हैं तो भारत जो है वो क्या करता था बरामत करता था सूती कपड़े की सबसे ज्यादा मांग थी योर्व मुमालिक के अंदर इससे पहले भी हम जाना इसके लवा कपड़ा था ही लेकिन कपड़े के इलावा भी जो दूसरे सोबे थे मसलन कौन-कौन से मरी, मसाला, ताज, सुत्राव कपड़ा, मलमल, गरम कपड़ा ये तमाम के तमाम का जो है तो भारत क्या करता था दूसरे मुमालिक को क्या करता था बरामत करता था जिसके नतीजे के अंदर जो भारत की जो सनत थी वो क्या थी नंबर एक पर थी और पूरी दुनिया के अंदर उसका क्या भौब देंग इसके बाद हम देखेंगे तो भरत के अंदर रोजगारी खेटी यहां किया सबसे पहले रोजगारी धांचा यहने के रोज़गारी नों मारकों तो खदीम भारत से यहने के खेटी के अंदर आगय मैं पहले बाता है के खेटी के अंदर एहम्यत रखता है इसके जो गाउं जने के जो ग्रामिक बोलेंगे जिसको उसका निजाम भी किसके उपड़ था रोजगारी याने के खेती के उपड़ मुनसिर था अब इसके बाद रोजगारी के मार्खे के अंदर सबसे पहले हम देखेंगे के खेती और दूसरा है सनत और तीसरा है किदमात तो सबसे पहले हम देखेंगे एक खेती तो भारत की जो खेती है ये बहुत ही तरक की आफ़ता थी मैंने पहले ही बता दिया जिसकी वज़ा से जो गाउं के इलाखों के अंदर उसके उपर ही मुनसिर थे गाउं में रहने वाले आबादी जो थी उनकी ज्यादातर की जरूवत की अशिया जैसा कि अनाज है सबजी है फल है कपड़ा है चपड़ यहां तक के मवेशी का पालन ये तमाम के तमाम अशिया वो किसके उपर होती थी खेती के उपर दारोमदार रखती थी और उसके उपर से ही वो पैदावार करती थी जिसके नतीजे में जो उनकी जिन्दगी थी किसकी किसानों की जो जिन्दगी थी जो खेती के सोबे पर दारोमदार रखते थे उनकी जिन्दगी थी केसी खुशाल थी कब थी कदीम जमाने में यहने के आजादी से पहले के मुताबिक याद रहे कुन सा टी राय चोधरी के मुताबिक उन्निस्वी सदी से पहले भारत सनत्ती पैदावार के पैदावार करने के अंदर सबसे आगे था और इसका मुख्सूस जो था वो कौन था सुत्राव कपड़ा मलमल का कपड़ की क्या करता था वो बरामत करता थ इसके इलावा मूतियां ये तमाम वगेरा वगेरा जो है उसकी पैदावार करने में यानि उसकी पैदावार करके भारत उसको दूसरे मुमालिक में यानि के बेनुल अक्वामी मुमालिक में क्या करता था बरामत बरामत का मतलब होता है भेजना और दरामत का मतलब होता है इसके बाद आएगा सेवा यहांने की जिस्को हम करें सॉरी सनट सनटों के अंदर मेरे आपको बता दिया अब जो तीसरा था वो सेवा जिसको हम करेंगे खिडमात तो खिडमात के अंदर लगबक 600 साल पहले पहले कदीम भारत के अंदर मुक्तलिप निसान वाले सिक्के बनाने में आते थे किते साल पहले छहस्सो साल पहले कुन से सिक्के मुखत यानि के अलग-अलग किस्म के निसान वाले सिक्के बनाए जाते थे खास करके उस वक्त में मुक्तलिब जो कारोबार करने वाले है इसके इलावा जो सेहरी तरफ की आफ्ता करने वाले है वो निसान वाले काम काज जो करते हैं यानिके रियासती एक्ताम इसके इलावा ये फोजी सुरक्सा की वज़ा से जो खेती की पैदावार करने में जो आरोबार करने वाले है वो क्या करते हैं उसके उपर नौंदरी करत यहां पर हमने क्या देखा कि भारती अंतरत का निजाम देखा यहां कि हम इसमें आगे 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 देखेंगे ये तो मैं आपको सिर्फ कि खदीम भारत के बारे में बता रही हो कि भारत के माईनी क्या है भारत का नाम के से पड़ा इससे पहले हमारा भारत क्यूध की आगटा था अब begitu नहीं किस वज़ा से हमारा भारत पीशे हो गया कौन-कौन से मुमालिक हमारे यहां पर तिजारत की गर्जिस से आए और इसके इलावा किस कौन हमारा देश का जो भारत का निजाम है वो किस तरह से उसके अंदर हलचल मच गए किस तरह से हम पीछे हो गए कि हम इतने आगे थे और किस तरह से तो कदीम भारत में लोगों जो खिसान थे वो किस तरह से खुशाल थे उसके अंदर मासी निजाम के अंदर कौन कौन सी तबदिलिया पेसाई और अब कौन सी तबदिलिया पेसाईगी ये हम नेक्स प्रियाट में देखेंगे तो अभी फिलहाल हमने भारत के खाली खदीम भारत के बारे में जाना तो कुण-कुण से थे एक था खेती दूसरा था सनत और तीसरा था खिदमाद अब हम नेक्स बिलियेट में देखेंगे कि उस वक राश्ट्री आवब क्या थी भारत की चैने कि insp liberty दिये ठील इस के बारे में हम नेक्स बिलियेट में हाँ जानकारी हासिल करेंगे